दोस्तों, अगर आपके पास e-shram card है तो आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। दिवाली पर करोड़ों श्रमिकों पर मेहरबान हुई सरकार, खोल दिया खजाने का मुंह। तो केंद्र की मोदी सरकार हर वर्ग को ध्यान में रखते हुए योजनाओं का क्रियान्वयन करती है। ताज़ा जानकारी देश के श्रमिकों के लिए मिल रही है। जी हाँ, e-shram card के जरिए अब स्पेशल आईडी कार्ड बनाए जाएंगे, जिनके तहत कर्मचारियों को तमाम सरकारी सुविधाओं का लाभ मिलेगा। इन स्पेशल कार्ड को भी आधार से लिंक किया जाएगा ताकि पात्र मजदूरों को चिन्हित किया जा सके, जिसके बाद मजदूरों का एक डेटाबेस तैयार किया जाएगा ताकि कोई भी श्रमिक सरकारी योजनाओं के लाभ से वंचित ना रह सके। आपको बता दें कि e-shram card सिर्फ पाँच सौ रुपये पेंशन पाने तक ही सीमित नहीं रहा। आपको बता दें कि 2021 में सरकार ने e-shram card योजना शुरू की थी, जिसके तहत मजदूरी वर्ग के लोगों को पाँच सौ रुपये भत्ता दिए जाने का भी एक प्रावधान किया था। e-shram card केवल उन्हीं लोगों का बनाया गया था जिनके पास कोई रोजगार नहीं। साथ ही वे मजदूर मजदूरी करके अपने परिवार का पालन पोषण करते हैं। अब ई श्रम के तहत ही स्पेशल आईडी बनाने की कवायद तेज हो गई है। बताया जा रहा है, अभी आप बढ़िया अपडेट सुन रहे हैं कि यहाँ पे बताया जा रहा है कि स्पेशल आईडी देश के श्रमिकों के लिए गेम चेंजर साबित होंगी। ये स्पेशल आईडी मजदूरों के लिए हथियार का काम करेगी। निर्माण कार्यों में लगे प्रवासी मजदूरों का इसके खास तौर पर फ़ायदा मिल पाएगा। हालांकि स्पेशल आईडी का कॉन्सेप्ट पिछले साल ही लागू कर दिया गया था, लेकिन घोषणा के बाद ही कोई समीक्षा आदि न होने के चलते कुछ ही लोगों को स्पेशल आईडी दी गई। अब इसमें तेज़ी लाने के लिए सरकार ने निर्देशित किया है। श्रम मंत्रालय के सूत्रों के मुताबिक इस स्पेशल आईडी कार्ड को मजदूर के आधार कार्ड ई श्रम डाटाबेस जोड़ा जाएगा। इस आईडी कार्ड को आधार से लिंक किया जाएगा। साथ ही e-shram card पर मिलने वाली सभी सुविधा इधर ट्रांसफ़र हो जाएगी।
स्पेशल आईडी के बाद किसी भी मजदूर को उसके अधिकारों से वंचित नहीं किया जा सकता है। साथ ही ये मजदूर एक राज्य से दूसरे राज्य काम की तलाश में जाते हैं, इसलिए उन्हें हर तरह की चुनौती का सामना करना पड़ता है। इसके अलावा किसी सड़क हादसे में भी उन्हें कुछ लाभ नहीं मिल पाता। स्पेशल आईडी के बाद श्रमिकों को सभी लाभ प्राथमिकताओं पर मिलेंगे। जो भी अधिकार कार्ड देखकर उन्हें उनके अधिकारों से वंचित रखेगा, उसके खिलाफ विभागीय कार्रवाई होंगी।